Hey, good evening guys, लेकर हाजिर हूं मैं एक नया वीडियो, नया ट्रिक एंड टिप्स। और इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि कैसे हम Character Map का यूज करेंगे, how to use character map. लगातार मैं आपके लिए बहुत सारे ट्रिक्स लेकर के आ रहा हूं, बहुत सारे टिप्स लेकर के आ रहा हूं और ऐसे ऐसे वीडियोस लेकर के आ रहा हूं जो आपकी नॉलेज को एक नया लेवल दे रहे हैं, उसको एक अपग्रेड लेवल पे लेकर के जा रहे हैं। तो अब हम इस वीडियो में क्या सीखने वाले हैं, कुछ भी आपको बताने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा दोस्तों, क्या आपने ऑलरेडी कोई कंप्यूटर कोर्स कर रखा है? क्या आप बिगिनर नहीं हैं? या आपने कहीं से कोई थ्री मंथ का, सिक्स मंथ का, ट्वेल्व मंथ का कोर्स कर रखा है? तो क्या आपके पास ये नॉलेज है? यदि कोई आपसे बोलता है कि बेटा आप मुझे साइन थीटा लिख के दिखाइए, तो क्या आप अपने कीबोर्ड से साइन थीटा टाइप कर पाएंगे? क्योंकि थीटा जो कैरेक्टर है वो आपके कीबोर्ड में कहीं भी नहीं होता। कीबोर्ड की किसी भी बटन पे आपको ना थीटा देखने को मिलेगा, ना अल्फा, ना बीटा, ना गामा। ये जो भी आपके कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स हैं वो आपके कीबोर्ड पर नहीं मिल सकते। बट दोस्तों ये भी बात बिल्कुल ठीक है कि जो कुछ भी कंप्यूटर में आप लोग टाइप करते हो वो सब कुछ आना तो कीबोर्ड से ही है। तो आखिर वो सारे कैरेक्टर्स जो हमारे कीबोर्ड पे होते ही नहीं है उन्हें हम कैसे बनाएंगे, कैसे हम उन्हें अपने डॉक्यूमेंट के अंदर इंसर्ट करेंगे, यही आज का हमारा टॉपिक है। और इसमें हम यूज करेंगे Character Map को। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि Character Map किस तरह से वर्क करता है। आपको सबसे पहले तो कोई ऐप ओपन करना है जिसके अंदर आप किसी कैरेक्टर को लेके आने वाले हो। तो मैंने यहाँ ओपन कर रखा है वर्ड। आप इसे ओपन करने के लिए स्टार्ट पे जाइएगा और स्टार्ट पे जाने के बाद आप सबसे लास्ट में देख रहे हैं डब्ल्यू वाली सीरीज में आपको वर्ड करके एक ऐप मिल जाएगा, या फिर आप विंडो प्लस आर प्रेस कीजिएगा और वहां जाके टाइप कीजिएगा win word without any space, small capital दोनों चलेगा, बस आपको विन वर्ड लिखना होगा। और जैसे ही आप एंटर करेंगे आपके सामने वर्ड नाम का ऐप खुलकर आ जाएगा। और आपको मैं यहाँ लिख के दिखा रहा हूँ, फिलहाल Character Map का यूज करके मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पे साइन थीटा या अल्फा बीटा गामा ये सारे कैरेक्टर्स यूज कर पाएंगे। तो आपको Character Map को ओपन करना है। अब Character Map ओपन कहाँ से होगा, वो आपको कहाँ जाकर मिलेगा, उसके लिए आपको सबसे पहले क्लिक करना है स्टार्ट पर। और स्टार्ट पर जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे जाना है, विंडोज एसेसरीज के फोल्डर को आपको ओपन करना है और उस फोल्डर में जाके आप देख रहे हैं फर्स्ट ऑप्शन पे ही आपको Character Map मिल जाएगा, इसे आप ओपन कर लेंगे। अब Character Map ओपन होकर के मेरे सामने आ चुका है। दोस्तों इसके फायदे क्या हैं, जितने भी फॉन्ट्स आपके कंप्यूटर के अंदर प्री इंस्टॉल्ड हैं या फिर आपने उनको बाद में इंस्टॉल किया है, वो सारे के सारे फॉन्ट्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। और आप इस लिस्ट में से जिस फॉन्ट को चाहें उस फॉन्ट को सेलेक्ट करेंगे और उस फॉन्ट के अंदर जितने भी अवेलेबल कैरेक्टर्स होंगे वो आपको नीचे दिख जाएंगे। जैसे मैं अभी बात कर रहा था ये अल्फा बीटा गामा का, तो आपको यहाँ सिंबल नाम के फॉन्ट को चूज करना है।
उस सिंबल नाम के फॉन्ट में आपको मैथमेटिक्स से रिलेटेड कई सारे सिंबल्स मिलेंगे, ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड आपको कई सारे सिंबल्स मिलेंगे। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अल्फा है, देन आप एरो बटन से आगे उसको शो करिए, आपको बीटा मिल गया और बहुत सारे सिंबल्स आपको यहाँ पर मिल चुके हैं। इनमें से आधे के नाम तो मुझे खुद नहीं पता होंगे। तो यदि आप लोग मैथमेटिक्स आगे का बहुत अच्छे स्टैंडर्ड पर पढ़ चुके हो तो आपको मैक्सिमम यहाँ पे कैरेक्टर्स के नाम पता होंगे और आप इन्हें यहाँ से यूज भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ से किसी कैरेक्टर को कैसे आप अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कराएंगे, तो दोस्तों क्या करना है, आपको नीचे देखना है, आपको लिखा हुआ है कैरेक्टर्स टू कॉपी, और कॉपी करने के लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा, सेलेक्ट। तो ये आप ऐसा समझ लीजिए आप शॉपिंग करने जाते हैं, आपके पास एक कार्ट है और आपने जो जो सामान खरीदना है आप वहां से चूज करते हो और अपने कार्ट में डाल देते हो। ठीक वैसे ही आपने यहाँ पे जो भी कैरेक्टर्स आपको इंसर्ट कराने हैं पहले आप उन्हें चूज करो, यानी आप सेलेक्ट करो। आप देख रहे हैं थीटा यहाँ पर पिक होकर के आ चुका है। अब मान लीजिए मुझे अल्फा भी चाहिए तो मैंने अल्फा को भी सेलेक्ट किया, और मुझे डेल चाहिए मैंने उसको भी सेलेक्ट किया। इस तरह से आप मल्टीपल सिंबल्स को एक बार में यहाँ से क्या कर सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो। अब सेलेक्टेड कैरेक्टर्स को डॉक्यूमेंट के अंदर लाने के लिए आपको क्या करना होगा, कॉपी, और कॉपी करने के बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट के अंदर जाना है और वहां कर देना है पेस्ट। अब दोस्तों आप एक बार में यहाँ पे कई सारे कैरेक्टर्स को लेकर आए हो। अब मान लीजिए कि आपको क्या करना है, साइन थीटा लिखना है, तो आप कीबोर्ड से टाइप करेंगे साइन, और अब आपको यहाँ ऊपर साइड से जाना है, थीटा को कॉपी करना है कंट्रोल प्लस सी प्रेस करके, और यहाँ नीचे साइड में आकर कंट्रोल प्लस वी प्रेस करके थीटा पेस्ट कर देना है। अब आप लिखना चाहते हो प्लस, मान लीजिए आपको कॉस लिखना है तो आप कॉस को यहाँ राइट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ कॉस लिखा और अब मैं उसी थीटा को यहाँ पेस्ट कर रहा हूँ। एक चीज और नोटिस कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आप फॉन्ट को देखिए, आपको सिंबल फॉन्ट नजर आ रहा है, और अगर मैं अब यहाँ कुछ लिखूंगा तो एग्जैक्टली क्या आने वाला है, वो कैरेक्टर जो सिंबल फॉन्ट में दिया गया होगा। यानी अगर आप यहाँ वर्ड के अंदर डायरेक्टली कुछ लिखना चाहते हो तो आपने क्या करना होगा, सिंबल फॉन्ट लाना होगा। आप इस लिस्ट में से सिंबल फॉन्ट को सर्च कर लीजिए, S Y M B O L आपने टाइप किया और एंटर कर दिया। अब आप सीक्वेंस में ए बी सी डी को लिख लो, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. अब आपको यहाँ ए बी सी डी पर कैरेक्टर्स नजर आएंगे, कौन से, जो सिंबल्स में यूज होते हैं। और दोस्तों एक चीज आप ध्यान रखिएगा, ये कैप्स लॉक होने पर कैपिटल कैरेक्टर्स बन करके आएंगे और कैप्स लॉक ऑफ होने पे स्मॉल। जैसे मैं आपको अभी समझाऊं, अभी मैंने क्यू को प्रेस किया तो थीटा नजर आ रहा है, बट अगर मैंने कैप्स लॉक ऑन कर लिया होता और उसके बाद मैं इसको प्रेस करूंगा तो कैपिटल थीटा आने वाला है। तो इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे कि कैसे कैसे कैरेक्टर्स आपको यहाँ यूज करने हैं। I hope आपको इतनी बात समझ में आ रही होगी कि Character Map के अंदर यदि आपको कोई कैरेक्टर चाहिए तो आपको सिंपली क्या करना होता है, फॉन्ट सेलेक्ट करना होता है। अब जैसे मान लीजिए आपको चाहिए ओम, तो मैं जो ओम का सिंबल है वो देख रहा हूँ कि आपको यहाँ नीचे साइड से डब्ल्यू से कुछ नाम लिखे हुए हैं, वेबडिंग्स है, विंगडिंग्स है, विंगडिंग्स टू एंड थ्री है, इन फॉन्ट्स के अंदर आपको वो सारे सिंबल्स मिलेंगे। तो मैं अभी चेक करता हूँ क्या ये वेबडिंग्स के अंदर है। तो वेबडिंग्स में आप देख पा रहे हैं कई सारे आपको स्पाइडर का सिंबल मिल रहा है और बहुत सारे सिंबल्स आपको नजर आ जाएंगे, लेकिन जो मुझे चाहिए वो उसमें शायद नहीं है। तो मैं अगेन दूसरा कोई फॉन्ट चूज करता हूँ, जैसे मैंने लिया विंगडिंग्स और विंगडिंग्स में मैं देख रहा हूँ मुझे मिल चुका है। तो ये कैरेक्टर अब आपको चाहिए तो आप अपना ये जो नीचे कैरेक्टर्स टू कॉपी वाला ऑप्शन है वहां से इन सारे कैरेक्टर्स को हटा देंगे, बैक स्पेस से मिटा देंगे, then अपने उस कैरेक्टर को अगेन सेलेक्ट करेंगे और कॉपी कर लेंगे, और कॉपी करने के बाद आप जहां चाहते हैं वहां पर उसे पेस्ट कर देंगे। तो ये आपका तरीका होता है कि आप Character Map का यूज करके कोई भी कैरेक्टर अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कहीं पर भी यूज कर सकते हो। दोस्तों नोटपैड में क्या होता है आपको मैं बताता हूं। यदि आप यही कैरेक्टर नोटपैड में पेस्ट करते हो तो आपने देखा कि मैंने पेस्ट तो ओम का सिंबल किया था बट यहाँ तो नहीं आया, क्योंकि दोस्तों नोटपैड हमारा बहुत ही बेसिक फॉर्मेटिंग सपोर्ट करता है। आप नोटपैड के अंदर एक टाइम में एक ही फॉन्ट पे वर्क कर सकते हो, मल्टीपल फॉन्ट्स को वो एक बार में सपोर्ट नहीं करेगा। यानी मुझे अब यहाँ फॉर्मेट के अंदर जो फॉन्ट का ऑप्शन है वहां जो फॉन्ट है उसको चेंज करना होगा, और फॉन्ट का नाम था वेबडिंग्स या विंगडिंग्स, जो भी आपने चूज किया वो चुनिए और उसके बाद ओके कीजिए। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक टाइम में एक ही फॉन्ट काम करता है। तो ये आपका एक तरीका था कि आप किस तरह से Character Map के अंदर से कोई भी कैरेक्टर ला करके अपने डॉक्यूमेंट में उसको कैसे यूज कर सकते हो। तो सारे डाउट्स क्लियर हो गए ना दोस्तों। अब तो आप किसी को भी लिख के बता ही सकते हो ना कि किस तरह से साइन थीटा लिखा जाएगा, किस तरह से कॉस थीटा लिखा जाएगा। और एक और प्रैक्टिकल मैं आपको लेकर के आऊंगा जिसमें मैं आपको मैथमेटिकल इक्वेशन लिखना भी बताऊंगा। अभी के लिए बस इतना ही कि आपको कैरेक्टर्स यूज करने आ जाएं। अगले प्रैक्टिकल का आप वेट कीजिए और मैं आपको उसमें और भी इंटरेस्टिंग चीज़ें बताऊंगा। आप समझ जाएंगे कि कैसे आपको कंप्यूटर के विंडोज़ के बहुत सारे प्रैक्टिकल्स हैं जो आपको आने ही चाहिए, क्योंकि हम किसी और पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को सीखें उससे पहले जो हमें प्री इंस्टॉल हमारे विंडोज़ के अंदर ऐप्स मिले हमें उनका तो यूज़ आना ही चाहिए। तो मैं बिल्कुल आपको जीरो लेवल से बता रहा हूँ, और जीरो लेवल से सीखने का फायदा यह है कि आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, आपको वहां की हर चीज बारीकी से पता होगी, और अगर आपने बिल्कुल बेस अच्छे से बना लिया है तो आप अगले लेवल को बहुत ही अच्छे से कैच कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही।